एक छात्र ने बड़ा अच्छा प्रश्न आज किया, थोड़ा सा लीक से हटकर, और मुझे थोड़ी हँसी भी आई इस बात पे। हालाँकि ये कोई नई बात नहीं है, इसके पहले भी एक कोई चौबे सर की किताब है, उसको लेकर भी काफ़ी मार्केट में अफवाह उड़ी थी। अफवाह नहीं थी, कहीं ना कहीं बात सही भी थी कि वहाँ से प्रश्न इतिहास के या किसी विषय के थे, मुझे याद नहीं है, वो डायरेक्टली पूछे गए हैं, किसी पैरा से ही प्रश्न आ गए हैं जो उसमें लिखा गया है। तो इसमें कोई अचरज वाली बात नहीं है। जैसे इस अभी आर ओ 2021 का जो पेपर आया था, तो इस पुस्तक से जो आपके सामने दिख रही है टाटा मैग्रा हिल्स की, ये सीरीज़ है एसएससी की, कर्मचारी चयन आयोग की। तो यहाँ पर काफ़ी प्रश्न हूबहू वैसे ही जो गलत प्रश्न पूछे गए थे, जिन पे क्लेम था लोगों का, वो भी यहाँ से एकदम डायरेक्टली उठा लिए गए हैं। आप देखेंगे तो आप स्वयं देखें और आपको पता चल जाएगा कि हाँ, इस पुस्तक का इस्तेमाल हुआ है उसमें। देखिए, कोई नई बात नहीं है। मार्केट में जितनी किताबें हैं, जब एग्ज़ामिनर बैठता है पेपर सेट करने के लिए, तो वो नॉर्मली आता है स्वयं या फिर किसी से बोलता है कि इस इस विषय की पुस्तकें लेते आओ मार्केट से। कभी-कभी रेफरेंस दे देगा कि हाँ, इन इस लेखक की या यही पुस्तक ले आना। कभी-कभी रेफरेंस नहीं देता है तो जिससे मंगवाता है वो बोल देता है अपनी शॉप पे आकर के, और वो आ, किताब ले जाता है अपनी जो भी है। कभी-कभी आयोग खुद प्रोवाइड करवा देता है, ये भी होता है। ये पुस्तकें कोई ऐसा नहीं कि आदि मानवों की लिखी होती हैं या भगवान लिख कर भेजते हैं, वो भी मार्केट से ही होती हैं। तो किसी न किसी पुस्तक से कुछ न कुछ तो पूछा ही जाता है। अगर आप ऐसा करने लगोगे कि एक पुस्तक में कुछ चीज़ें देख लिया आपने कि इस बार यहाँ से पूछा गया और पूरी पुस्तक उठा लिया उसको पढ़ने लगे, अगली बार पता चला कि कोई बदल बोल दिया कि दो प्रश्न इस पुस्तक से भी आए थे, तो फिर आ, आपने वो पुस्तक खरीद ली, वहाँ से शुरू कर दिया। तो ये सिर्फ एक मूर्खता है, इसके अलावा कुछ है नहीं। इन सब बातों से आप दूर रहिए, इससे आपका नुकसान होगा, समय का भी, श्रम का भी। ऐसा बताया जा रहा है कि आर ओ 2021 में हिंदी और जीएस के प्रश्न पत्र मिला के 12 प्रश्नों पे कार्रवाई हुई है, अर्थात 12 प्रश्न के या तो उत्तर चेंज किए गए हैं या तो डिलीट किए गए हैं। और जिसमें ये भी खबर है कि डिलीट किए हुए प्रश्नों की संख्या ज़्यादा है, लगभग 8 प्रश्नों को डिलीट किया गया है।
ये बड़ी वजह रही, उलटफेर बहुत देखा गया, कुछ लोगों का कम अंकों में भी हो गया है, कुछ का ठीक ठाक अंक था नहीं हुआ है। तो एक बड़ी वजह ये रही। 2016 में भी यही हुआ था, 2021 वाले में भी यही चीज़ हुई है। हालांकि ये साफ नहीं किया है आयोग ने कितने क्वेश्चन चेंज किए हैं। और अभी एक आपको सुनने में आया होगा, न्यूज़पेपर में भी है कि आयोग ने इस चीज़ मानी है कि अब वो देगा आंसर की रिवाइज, लेकिन वो अंतिम परिणाम के समय देगा या उसके बाद देगा, अंतिम परिणाम के बाद, जो भी उसके पीछे रीज़न हो। और एक मैटर और है 2018 वाला, वो तो चल ही रहा है स्केलिंग के संदर्भ में। हालांकि स्केलिंग को लेकर अब UPPCS में आगे 2021-22 से आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि स्केलिंग अब लागू कर दी गई है। नए वाले जो आए हैं अध्यक्ष महोदय, जिनकी आप अक्सर तस्वीर भी देख लेते हैं, और तो उनके द्वारा शायद ये निर्णय ले, शायद इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आयोग का कोई भरोसा है नहीं, कब क्या कर दे, हरफन मौला है। कुछ समय पहले आयोग ने एक और डिसीजन लिया है, इंटरनल डिसीजन, आप सबको मालूम होगा कि जो लोग क्वेश्चन सेट करते हैं, प्रश्न सेट करते हैं, उनको अच्छी खासी पगार देता है आयोग, तो उनके अगेंस्ट भी एक्शन इसमें लिया जाएगा। एक भी प्रश्न अगर गल-, गलत करता है तो उसको डिबार किया जाएगा। ठीक है, ये एक नया रूल आयोग ने अपने यहाँ स्ट्रिक्टली, हालांकि पहले से था, होना भी चाहिए था, लेकिन अभी स्ट्रिक्टली फॉलो करने के लिए कहा है, लेकिन अभी ऐसी कोई परीक्षा हुई नहीं है, तो क्या वो लागू हो पाएगा ये भविष्य की बात होगी। एक बात और है कि मार्केट में जितनी पुस्तकें हैं, विशेषकर करंट अफेयर्स की जो आती हैं, या फिर नॉर्मली जो सब लोग यूज़ करते हैं उस पुस्तक को, आयोग अगर चार पाँच वर्षों के प्रश्न पत्र आप देखें, चार पाँच नहीं दो तीन वर्षों के प्रश्न पत्र देखें, तो एक नया ट्रेंड अपनाया है। जैसे घटना चक्र बहुत ज़्यादा फेमस पुस्तक थी, अब ये कोशिश कर रहे हैं कि घटना चक्र से कुछ आपका प्रश्न न फंसे, ऐसे भी प्रश्न हम दें। वो सब कुछ कवर करता है, तो क्या कवर नहीं करता है इस पे अध्ययन करके आपका प्रश्न पत्र बन रहा है। इसी तरह PYQ previous year question में क्या प्रश्न नहीं पूछा गया है, इस पे जोर है, क्योंकि लोग पीवाईक्यू सॉल्व करके जाते हैं। तो क्या आपका ये मानना है कि आप पीवाईक्यू क्या न पढ़ें? आप पढ़िए, लेकिन पढ़ने का तरीका समझिए, पैटर्न वही रहेगा, इंटरनल चीज़ें पूछी जाएंगी, इसलिए जो क्वेश्चन पूछे गए हैं पीवाईक्यू में एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़िए, केवल क्वेश्चन आंसर पढ़ने से काम नहीं चलेगा। एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ेंगे तो वो पैटर्न चेंज नहीं कर पाएंगे। क्वेश्चन भले ही वो चेंज कर दें, पैटर्न तो वही रहेगा, चीज़ें वहीं से रहेंगी।
जैसे फॉर एग्जांपल बौद्ध धर्म से किसी बौद्ध धर्म से संबंधित कोई संप्रदाय से प्रश्न आ रहा है। अब आपने संप्रदाय से पहले प्रश्न आ चुका है, संप्रदाय से कोई नया प्रश्न ही बनेगा, लेकिन बनेगा तो संप्रदाय से ही, तो उसका इंटरनल जो पोर्शन है उसको अच्छे से पढ़ लेंगे तो कहीं से भी आए। तो पीवाईक्यू का ही काम यहाँ हो रहा है, लेकिन उसको थोड़ा एक्सप्लेनेशन पढ़ ले रहे हो तो आप सही कर ले रहे हो उस चीज़ को, तो उससे घबराने की आवश्यकता है नहीं। करंट अफेयर्स को थोड़ा सा टू द पॉइंट और सभी एरिया को, सभी क्षेत्रों को आप टच करके पढ़िए। ये नहीं पुरस्कार और खेल यही सब पढ़ के चले गए, रट के चले गए, अब वो काम नहीं होने वाला है। आपको थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, तमाम जो इंडेक्स निकलते हैं उनके भी इंटरनल चीज़ों को, टॉप फाइव ऊपर से, टॉप फाइव नीचे से, कौन टाइप टॉप फाइव में नहीं, इस तरह के प्रश्न अब आ रहे हैं। तो थोड़ा ट्रेंड चेंज होगा तो उसी तरह आपको थोड़ा सा मोल्ड अपने आप को कर लेना होगा। तो इसलिए ये मत सोचिए फ़िलहाल ये जो वीडियो बनाने का उद्देश्य कि ये छाप रहा है कहीं किसी पुस्तक से, तो ये कोई ट्रेंड नहीं है कि इस बार यहाँ से कुछ प्रश्न आ गए तो अगली बार भी यहाँ से, अगली बार किसी दूसरी पुस्तक से छापेगा तो वो खरीदिएगा आप, यही करिए जीवन भर, तो ऐसा नहीं है। तो जो पुस्तक आपको कल मैंने बताया था वीडियो में, उसको ले लीजिए, पढ़ डालिए, सारी ऑथेंटिक जानकारी उसमें मिलेगी और वहाँ से आप ईजिली गारंटी हंड्रेड परसेंट की वहाँ से क्वालिफाई कर ले जाओगे अगर पढ़ लिया अच्छे से, रिवीजन कर लिया तो। बहुत बहुत धन्यवाद।